दोस्तों कैसे हैं आप लोग? दोस्तों आज हम इंस्टॉल करेंगे firewall Kerio Control, जिसका वर्जन है, मैं आपको वर्जन बता देता हूँ। इसका वर्जन है हमारे पास 9.4.2, जो कि हम आज इंस्टॉल करने वाले हैं। आपको step by step आपको बताता चलूँगा किस तरह इसको इंस्टॉल करेंगे। सबसे पहले हमने करना क्या है, सबसे पहले हमने वी एम वेयर वर्क स्टेशन अपने पास खोल लेना ताकि हम एक वर्चुअल मशीन बना सकें। इस वर्चुअल मशीन के ऊपर हम आपको इंस्टॉल करके बताएंगे। तो हमने करना क्या है, सबसे पहले हमने फाइल पे जाना है, उस पर न्यू वर्चुअल मशीन पे क्लिक करना है और ये मैं, मैं एक वर्चुअल मशीन बनाता हूँ, इसको मैं फॉरवर्ड कर देता हूँ फट फट फटाफट। जैसे कि मेरे पास यहाँ मशीन हमने क्रिएट कर ली है, इसमें मैंने आईएसओ फाइल भी अटैच कर दी है। आपको दिखा देता हूँ किस तरह आईएसओ फाइल मैंने अटैच कर दी है। अच्छा, यहाँ पे नेटवर्क अभी मैं ब्रिज रख रहा हूँ, बल्कि इसको ब्रिज को भी हटा देता हूँ मैं, इसको मैं होस्ट ओनली पे कर देता हूँ। ठीक है, ये मेरा लैन का होगा। उसके बाद ये मेरा नेटवर्क आ जाएगा। उसके बाद मैं इसकी आईएसओ फाइल जो मैंने अटैच कर दी है इसके अंदर, ठीक है, आईएसओ फाइल का आपको लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद हम इसको ओके कर देंगे। उसके बाद हम करते हैं क्या, अपनी मशीन को पावर ऑन करते हैं। यहाँ क्लिक करेंगे, मशीन हमारी पावर ऑन हो रही है। ये देखें, ये हमारी मशीन पावर ऑन हो गई है, बूट होने चली गई है। यहाँ देखें, ये हमारे पास बूट, बूट आ गया है। इसको हमने इंग्लिश सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर हमने एफ एट दबाना है। यहाँ पर हमसे कहेगा कि ये सामने डिस्प्ले पे एक मैसेज लिखा हुआ आ रहा होगा, प्लीज़ टाइप 135। तो आपने 135 टाइप कर देना, 135 टाइप कर देना है। उसके बाद इसको इंटर कर देंगे। ये हमारी जो हमने 50 जी बी की हार्ड ड्राइव बनाई थी उसको ये फॉर्मेट कर रहा है, उसके अंदर फिर ये इंस्टॉलेशन शुरू कर रहा है। ये हमारा फर्स्ट स्टेज जो कि हम Kerio Control firewall install कर रहे हैं। नहीं देखें, अब इसने मुझसे कहा कि ये रिपोर्ट कर दूँ इंटर करके मैं। अब आपने कुछ नहीं करना है, खुद ही पूरा सेटअप स्टार्ट होगा, खुद ही ये फर्स्ट टाइम इंस्टॉलेशन लेगा। ये बीप आपको आवाज़ आई होगी, ये बीप की, ये बीप इसका स्टार्टिंग का सिग्नल है कि स्टार्ट हो चुकी है। ये देखें यहाँ पे ये बता रहे हैं कि आपने ये एच टी टी पी एक्सेस करना है अपने वेब ब्राउज़र पे। तो सबसे पहले हमें इसमें थोड़ी सी सेटिंग करनी है। सेटिंग ये करनी है कि हमने अपने पास इसमें देखना है कि नेटवर्क सेटिंग क्या हुई हुई है हमारी। हमारे पास एथरनेट हुआ हुआ है, इसमें आई पी एड्रेस की ten dot ten dot ten dot one हुई हुई है, जिसमें सबनेट two double five two double five two double five यानी कि ट्वेंटी फोर का सबनेट यूज़ हो रहा है इसमें, ठीक है। तो इसको हमने हमने इसकी कॉन्फ़िगरेशन चेक कर ली है। और पर इसमें एक ऑप्शन आ रहा है रिमोट एडमिनिस्ट्रेशन का, इसको आपने इंटर करना है और उसके बाद इसको एफ एट करके मॉडिफाई कर देना है, ठीक है। इस बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि यहाँ पे ये इंटरनेट की आईपी भी उठा रहा था, तो ये इंटरनेट की आईपी से भी आप एक्सेस कर सकते हैं। तो अब आपको करना ये है कि अब आपने हमारे अपने नेटवर्क पे जाना है, ये राउटर में जाके मेरे पास जो होस्ट के आईपी है मैं वहाँ आईपी ऐड कराऊंगा इसको। जैसे कि मेरी आईपी थी ten dot ten dot ten dot one थी, मैं इसको टू कर दूंगा और सबनेट था two double five two double five. यहाँ पे भी ten dot ten dot ten dot gateway मेरा वन है क्योंकि मेरी firewall वन है, तो मैं गेटवे वन कर देता हूँ। यहाँ पे डी एन एस भी मैं यही कर देता हूँ ten dot ten dot one, और मैंने कुछ नहीं करना है, इसको ओके कर देना है, येस कर देना है, क्लोज़ कर देना है, ठीक है। अब मैं आपको पिंग लगा के दिखा देता हूँ। यहाँ से मैं सी एम डी ऑन करूँगा, सी एम डी पे जाऊँगा, सी एम डी पे लिखूँगा ping ten dot ten dot ten dot one minus space minus T enter. ये देखें यहाँ पर मेरे पास रिप्लाई आ गया। अब मैं क्या करूँगा, मैं सिंपल सा अपने पास ब्राउज़र ऑन कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं लिखता हूँ अपने firewall का एड्रेस। तो हमें firewall को एक्सेस करने के लिए हमें करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे हमें लिखना पड़ेगा H T T P S semi colon back slash back slash slash ten dot ten dot ten dot one, उसके बाद सेमी कॉलन दोबारा आपने डालना है, उसके बाद आपने लिखना है फोर ज़ीरो एट वन, ये इसकी पोर्ट नंबर है, और उसके बाद इंटर कर देंगे। ये आपसे सर्टिफिकेट कहेगा, ये आपसे सर्टिफिकेट कहेगा, आपने एडवांस में जाना है, आपने एक्सेप्ट डिसकंटिन्यू। ये देखिए ये मेरी firewall एक्सेस हो गई है। दोस्तों अगर मेरे चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं आपको आगे भी इसको <clears throat> कंटिन्यू करके दिखा देता हूँ। नेक्स्ट करता हूँ मैं इसको, नेक्स्ट करता हूँ, सॉरी नेक्स्ट करता हूँ। अभी मैं अच्छा, यहाँ पे इंटरनेट का हमें एरर दे रहा है, तो हमने क्या करना है, एक्टिवेशन एक्टिवेट अनरजिस्टर्ड पे हमने कर देना है इसको। उसके बाद ये हमसे कहेगा आप अपना कंट्री सेलेक्ट करें, टाइम जोन, तो मैं अपना टाइम जोन सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पे कराची पाकिस्तान। उसके बाद इसको नेक्स्ट कर देता हूँ। अनरजिस्टर्ड ट्रायल मोड पे खुद ही ले गया, इसको अपने नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद हमने दोबारा नेक्स्ट कर देना है। अब हमसे ये कह रहा है रूट का पासवर्ड आपने क्या रखा, रूट का पासवर्ड यानी कि <clears throat> रूट का पासवर्ड मीन्स कि आपने इसके एडमिन यूज़र का पासवर्ड क्या रखना है। तो मैं यहाँ पे पासवर्ड रख देता हूँ test at one two three, test at one two three. अगर आपके पास कोई जीमेल या कोई ऑफिशियल ईमेल एड्रेस है, अगर आपके ऑफिस में ईमेल चल रही है तो आप इस पर ईमेल दे दें ताकि आपको कोई भी नोटिफिकेशन firewall में कोई भी इशू आएगा वो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन, कोई भी अलर्ट्स आएंगे वो आपको सेंड करता, ईमेल्स वाया ईमेल आपको बताता रहेगा। आपने अगर आपके पास है ऑप्शन ही है तो आप इसको चेक चेक लगा के आप इसको नेक्स्ट कर दें। उसके बाद ये हमसे थैंक यू कह रहे हैं, आप फिनिश कर देंगे हम। ये मेरे पास वेब पेज खुल गया है, यहाँ पे मैं एडमिन लिखूँगा, उसके बाद मैं पासवर्ड डालूँगा test at one two three. ये देखिए मेरे पास firewall एक्सेस हो गई है। अच्छा दोस्तों, firewall एक्सेस हो गई, लेकिन आप firewall को दोबारा एक्सेस करने के लिए मैं आपको दोबारा बता देता हूँ क्या करना पड़ेगा। मैं इसको एक बार लॉग आउट कर देता हूँ, मैं ब्राउज़र भी पूरा बंद कर देता हूँ। मैं दोबारा से यहाँ जाता हूँ, फायरफॉक्स ऑन करता हूँ, यहाँ पे मैं लिखता हूँ H T T P S semi colon slash slash ten dot ten dot ten dot one, उसके बाद semi colon four zero eight one, उसके बाद आपने फिर स्लैश लगाना है, फिर लिखना है आपने एडमिन। अगर आप एडमिन नहीं लिखेंगे तो ये आपको एडमिन पेज नहीं देगा। तो ये सिंपल सा है इसका, ये आपको याद रखना पड़ेगा। उसके बाद इसको आप इंटर करेंगे तो ये आपका एडमिन पेज खुल जाएगा। तो यहाँ पे आपने यूज़र नेम में एडमिन डालना है, पासवर्ड में आपने जो पासवर्ड मैंने लिखा था test at one two three, ये मैंने लॉगिन कर लिया है। ये देखिए मेरे पास सामने स्क्रीन पे सामने ये firewall मेरी इंटरफेस आ गया है। अब इसका आपको नेक्स्ट स्टेप कॉन्फ़िगरेशन इसकी जो है वो मैं आपको अगली वीडियो पे बना के आपको बताऊंगा। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड कमेंट एंड।